तो आज मैं पेपर पैटरन से रिलेड़ेड़ आपके साथ न्यूज शियर करने वाली हूँ कि 2023 के जो बोर्ड एक्जाम होंगे वो किस तरहां से होंगे यानि क्योंका जो पेपर पैटरन है वो क्या होगा और वहाँ पे हमारे पास MCQs के कितनी वेटेज होगी यानि कितनी परसंट हमारे पास MCQs आएंगे कितने परसंट short questions आएंगे और कितने ही परसंट long questions आएंगे तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि हमारे पास 20% MCQs पेपर आएगा 40% हमारे पास short questions आएंगे और 40% हमारे पास long questions आएंगे यह है नया 2023 का board examination pattern जिसके base पे हमारे पास 2023 के paper लिए जाएंगे बहुत सारे बचे मुझसे पूछ रहे थे कि इस बार का paper pattern क्या होगा क्योंकि बहुत जागां पे हमारे पास जो change हुआ है paper pattern change हुआ है और बहुत सारी जगां पे जैसे 9 metric का तो course भी change हुआ है और अब intermediate का भी expected है कि almost पूरा ही वो change कर देंगे तो इसी तरह से हमारे पास paper pattern भी change हुआ था जो के मैंने आपको share कर दिया कि 20% MCQs 40% हमारे पास short questions और 40% long questions आएंगे तो I hope के आपको यह video अच्छी लगी होगी आपके लिए helpful रही होगी तो please like my video, share my videos and subscribe my channel Thank you